हेलो फ्रेंड्स दोस्तों आपने अक्सर दीखा हुगा कि जब भी हमाय स्किन बहुत ज्यादा ओईली होती है तो इसे मिंटेन कर पाना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाता है ना ही हम अपने स्किन पर कोई बहुत ही अच्छा फेस वाउच का इस्तेमाल कर सकते हैं और ना ही हम अपने फेस पर कोई क्रीम लगा सकते हैं क्योंकि ओली होने की वज़े से वो सारी चीजे हमारे चहरे के साथ रियाक्शन कर जाती हैं तो आईए इसलिए आज जानते हैं मेरी आज की इस वीडियो के दुआरा कि अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा ओयली है तो आप उसे किस तरीके से मेंडेन कर सकते हैं टिप नमबर बन, अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी oily skin को सही तरीके से maintain करें, तो आपको उसे सही तरीके से साफ करना बहुत ज़रूरी है. अच्छे mild face wash का इस्तिमाल करें या फिर ठंडे ठंडे पानी से अपनी चहरे को wash करें. ऐसा करने से चहरे के रोमचिद्रों में जमा गंदगी और excess oil साफ हो जाता है. टिप नमबर टू है scrubbing करना. Scrubbing करना हर skin type के लिए बहुत जरूरी है. फिर चाहे आपकी skin oily हो, sensitive हो या फिर normal हो. इसलिए scrubbing जरूर करें. ऐसा करने से चहरे की dead skin cells remove होते हैं. टिप नमबर 3 है face pack का प्रियोग करना. हर 15 दिन में कम से कम एक से दो बार चहरे पर face pack जरूर लगाएं. ऐसा करने से चहरे में कसाव आता है, excess oil साफ होता है और चहरे की रंगत भी निखरती है. टिप नमबर 4 है अपने चहरे को अच्छे तरीके से tone करना. टोन करने से हमारे चहरे की गंदगी साफ होती है. रात को सोने से पहले अपने चहरे को गुलाब जल या फिर खीरे के रसे अच्छे तरीके से साफ करी. ऐसा करने से उनके गुणाप की तच्छा के अंदर जाएंगे और तच्छा अच्छे तरीके से tone हो पाईगी. टिप नमबर 5 है मॉस्ट्राइजर. कई लोगों को लगता है कि अगर उनकी स्किन ओयली है तो उन्हें मॉस्ट्राइजर की जरुरत नहीं है. ऐसा बिलकुल भी नहीं है. अगर आपकी स्किन ओयली है तो मॉस्ट्राइजर का प्रियोग जरूर करिए. ऐसा करने से आपकी तचा में नमी बरकरार रहेगी और एक्सेस ओयल भी काफी हद तक कम हो जाएगा सो दोस्तों ये है आसान से तरीके ओली स्किन को मिंटेन करने के लिए इन्हें ट्राइज जरूर करिए और हमें बताएए के आपको कैसे लगी मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए